नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। एक और नया ताज़ा अपडेट, लेटेस्ट न्यूज़ आप सभी pension लाभार्थियों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। pension धारकों को एक बहुत बड़ी खुशखबरी दी जा रही है। सरकार की तरफ से दिवाली त्योहार से पहले तीन हज़ार रुपये तीन हज़ार रुपये बैंक खाते में ट्रांसफ़र किए जा रहे हैं। दिवाली त्योहार से पहले ही एक उपहार दिया जा रहा है pension राशि के रूप में, जो कि बैंक खाते में ट्रांसफ़र किए जा रहे हैं, ताकि सभी pension धारक अपना त्यौहार अच्छे से मना सके। इसका यहाँ पर हम आपको एक प्रूफ भी दिखाने वाले हैं, आप स्वयं देख लीजिएगा कि दिवाली से पहले किस तारीख में ये pension राशि लाभार्थियों के बैंक खाते में सरकार की तरफ से ट्रांसफ़र की जा रही है। आज की यह जानकारी सभी दिव्यांग, विधवा महिलाएं, तलाकशुदा महिलाएं, वृद्धावस्था और कुष्ठ अवस्था pension धारकों के लिए है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर हम आपको प्रूफ के साथ जानकारी दे देते हैं, फिर हम आपको बताएंगे कि आप भी ऑनलाइन कैसे अपना pension पेमेंट स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपके बैंक खाते में pension राशि को ट्रांसफ़र किया गया है या अभी भी आपकी pension राशि पेंडिंग में ही है और किस महीने की ये pension राशि ट्रांसफ़र की जा रही है, सभी जानकारी आपको दी जाएगी। देखिए, सबसे पहले ये पर्सनल इन्फॉर्मेशन होती है, जैसे कि application ID number, beneficiary name, agent यानी कि beneficiary code, agency code. Security के लिए ये हमने पहले ही हाइड किया हुआ है। अब देखिए, प्रोवाइडिंग pension टू विडोज़, यानी कि सबसे पहले जो pension राशि ट्रांसफ़र की जा रही है वह विधवा महिला और तलाकशुदा महिलाओं को दी जा रही है। और उत्तर प्रदेश राज्य के अधीन आने वाले जितने भी विकलांग, कुष्ठ अवस्था, विधवा महिला, तलाकशुदा या साठ साल pension धारक हैं, उन सभी को आधार बेस्ड पेमेंट सरकार ने ट्रांसफ़र करना प्रारंभ कर दिया गया है। अब ऐसी स्थिति में जिसका बैंक खाता एनपीसीआई मैपिंग नहीं होगा, डीबीटी इनेबल नहीं होगा, एक्टिव नहीं होगा, उनको pension का लाभ नहीं दिया जाएगा। ऐसी स्थिति में आपको अपने बैंक खाते से आधार कार्ड को लिंक कराना है, एनपीसीआई मैपिंग कराना है, डीबीटी इनेबल कराना है। यदि आप अपनी pension बैंक खाते में प्राप्त करना चाहते हैं, ये कार्य करना सभी pension धारकों को अनिवार्य है। अब देखिए, इन pension धारकों ने पहले ही कार्य कर लिया है तो इनको आधार बेस्ड सरकार पेमेंट कर रही है, इनको pension मिल चुकी है। तीन हज़ार रुपये यहाँ पर आप अमाउंट देख सकते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः pension प्रक्रिया में इनको pension मिल चुकी है। पहला है रिक्वेस्ट डेट, दूसरा है वैलिडेशन स्टेटस, तीसरा है फंड स्टेटस, चौथा है राजकोष के अधिकारी के साइन यानी ट्रेजरी स्टेटस और फाइल स्टेटस, और लास्ट में है क्रेडिट स्टेटस जो कि पेमेंट सक्सेस हो चुकी है। किस तारीख में ये pension मिली है तो चलिए तारीख दिखा देते हैं। तीन हज़ार रुपये यहाँ पर आपने अमाउंट देख ली है। स्क्रॉल डाउन करते हैं। अब जैसे हमने यहाँ पर स्क्रॉल डाउन किया, आप यहाँ पर तारीख देख सकते हैं और इस बैंक खाते में ट्रांसफ़र की गई है। सिक्योरिटी के लिए हमने बैंक खाता भी हाइड किया हुआ है, देख रहे हैं account number as per bank हमने हाइड किया हुआ है। क्रेडिट डेट यहाँ पर आप देख सकते हैं इक्कीस दस दो हज़ार चौबीस, इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को इन विधवा महिला, तलाकशुदा महिला के बैंक खाते में ये pension ट्रांसफ़र हो चुकी है। ये हमने आपको प्रूफ के साथ जानकारी दे दी है। अब यहाँ पर हम आपको बताते हैं कि आप ऑनलाइन pension पेमेंट स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं और किस राज्य में ये pension ट्रांसफ़र की जा रही है। ऑनलाइन अपनी pension चेक करने के लिए, pension पेमेंट स्टेटस देखने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है, जिस प्रकार से हमने ओपन किया हुआ है। बैकग्राउंड वॉइस के लिए हम आपसे माफ़ी चाहेंगे और यहाँ पर आपको लिखना है pfms, ये लिखकर आपको सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपको pfms लिखा मिल जाएगा। यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए। ये एक ऑफिशियल वेबसाइट है और नीचे आपको आना है। सबसे पहले यहाँ पर ये तीन लाइन आपको नजर आएगी, इन तीन लाइन पर आपको क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है और अपने मोबाइल फ़ोन में डेस्कटॉप साइट को ओपन कर लेना है, जिस प्रकार से हमने ओपन किया हुआ है। ओपन करने के बाद आपको आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा और ये तीन लाइन आपको नज़र आ जाएगी। हमने पहले ही अपने मोबाइल फ़ोन में डेस्कटॉप साइट को ओपन किया हुआ है। अब यहाँ से आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। अब pfms होता क्या है, यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम और controller general of account ministry of finance. अब यहाँ पर लिखा मिलेगा आपको पेमेंट स्टेटस, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। पेमेंट स्टेटस पर क्लिक करने के बाद आपको लिखा मिलेगा लास्ट में डीबीटी स्टेटस ट्रैकर लिखा हुआ है, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। डीबीटी स्टेटस ट्रैकर पर क्लिक हमने किया, अगला पेज ओपन हुआ और यहाँ से आपको नीचे आना है और यहाँ पर अब जो क्लिक करके यहाँ पर क्लिक करके कैटेगरी का चुनाव करना है। जो आपको कैटेगरी रखनी है वह है एनी अदर एक्सटर्नल सिस्टम का, ये रहा। यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए और कैटेगरी का चुनाव कर लीजिए। कैटेगरी का चुनाव करने के बाद जो भी आपकी pension का रजिस्ट्रेशन नंबर है इस बॉक्स में यहाँ पर दर्ज कर दीजिए। pension का रजिस्ट्रेशन नंबर बोलिए, एप्लीकेशन नंबर बोलिए, बात एक ही है। आपको मालूम नहीं है तो आप हमें नीचे कमेंट कर सकते हैं, फिर हम उसके ऊपर एक वीडियो लेकर आएंगे और बताएंगे कि आप कैसे अपना pension का रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन नंबर निकाल सकते हैं। ठीक है, और उसके बाद जो कैप्चा कोड दिया गया होगा यहाँ पर आपको दर्ज करना है।
सर्च के आइकन पर क्लिक कर दीजिए। इस प्रकार से आप अपना ऑनलाइन pension पेमेंट स्टेटस देखना है। अब उत्तर प्रदेश राज्य के जितने भी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था, तलाकशुदा pension धारक हैं, उनको अपनी कैटेगरी का चुनाव करना है एनी अदर एक्सटर्नल सिस्टम का। उत्तर प्रदेश राज्य में ही तीन तीन हज़ार रुपये pension राशि ट्रांसफ़र की जा रही है और ये pension राशि अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर महीने की है। जी हाँ, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर महीने की pension अक्टूबर महीने में ही सरकार ट्रांसफ़र कर रही है। दिवाली का Gift एक ये दिया जा रहा है। दिवाली का उपहार pension के रूप में सरकार ट्रांसफ़र कर रही है लाभार्थियों के बैंक खाते में, क्योंकि बहुत से ऐसे pension धारक हैं जो केवल अपनी pension पर ही आधारित है, निर्भर है और कोई अन्य pension इनकम सोर्स नहीं है, आय का साधन नहीं है। तो सरकार भी चाहती है जो pension लाभार्थी हैं वह अपना त्यौहार अच्छे से मना सके। यदि आप उत्तर प्रदेश राज्य के pension धारक हैं तो इस प्रकार से ऑनलाइन अपना pension पेमेंट स्टेटस चेक कर सकते हैं। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में अगर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। जय हिंद, जय भारत।